M P Accommodation Act के इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों एमपी Accommodation में कुछ वीडियोस मैं आपके सामने बना चुका हूँ। लगभग जो बुनियादी सवाल है जो आपसे पूछ सकते हैं वो मैं बता चुका हूँ। सेक्शन 23 तक ही, मतलब 23 भी नहीं, मेरे हिसाब से आपका पूरा जो इंटरव्यू होगा वो सेक्शन 12 और 13 के बेसिस के ऊपर ही होगा। 14, 15, 16 तक की संभावनाएं बड़ी कम है। और जो बात का पार्ट है वहां से मैं कुछ चीजें आपको बता रहा हूं जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे रेंट कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन होती है, है ना, मतलब जो चैप्टर 4 है आपका डिपॉजिट ऑफ रेंट, आप इसको छोड़ सकते हो। Section 23 A why this is special, इसको आपको ध्यान रखना है। बहुत ज्यादा डीप में आपको नहीं पढ़ना है, पर जैसे उसमें वो उसमें क्या खासियत है, देखो 23 ए शायद आपको वो बड़ा लगे पर उसको मैं बहुत छोटा कर देता हूँ चैप्टर 3 ए को। आपको हर चीज को इस बात से कनेक्ट कर लो कि इसमें हमको रिलीफ जल्दी दिलानी है। आपने क्या करा, आपने सूट के बजाय एप्लीकेशन से काम करना शुरू कर दिया। कोर्ट में पेंडेंसी होती है तो आपने आरसीए को लगा दिया कि आरसीए क्या लगेगा। अपील के बजाय आपने बोला कि नहीं रिवीजन होगी। डिफेंस हर मामले में आप देने को तैयार नहीं हो, बोल रहे हो कि लीव टू अपील ले भाई, मतलब तू ना लीव टू डिफेंस ले, मतलब डिफेंस तू लेगा इसका हम तेरे को परमिट करेंगे। तो सारी चीजें जो 23 ए में आपको नजर आएगी वो क्या है, चीजों को शॉर्ट करने की है। और अगर आपने इस बात से कनेक्ट कर लिया तो वो जो 6-7 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो इसको बाकी सबसे अलग करते हुए आपको याद हो जाएंगे, तो वो बहुत बड़ा इशू नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर 4 नहीं आएगा, चिंता मत करिएगा। अपॉइंटमेंट में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, फर्स्ट अपील किसको होगी, सेकंड अपील किसको होगी, वो कौन से ग्राउंड्स होंगे जहां पर सेकंड अपील होती है। कुछ कुछ जगह फिर क्या करा है उन्होंने, एमपी Accommodation ने कहीं जगह आपको सीआरपीसी की पावर दे दी है, कहीं पर आपको सीपीसी की पावर दे दी है। तो आपको इस तरीके से थोड़ा सा ध्यान रखना है, बहुत याद रखने की जरूरत नहीं है। चैप्टर 6 आप पूरा छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आखिरी में 44 ध्यान रखिएगा, कॉग्निजेंस ऑफ ऑफेंस के बारे में लिखा हुआ है, तो वहां पर चूंकि जुडिशियरी वापस आ जाता है, जो चीजें आरसीए की वो नहीं पूछेंगे, जो जुडिशियरी की चीजें हैं आपसे वही पूछेंगे। तो सेक्शन 12 13 जुडिशियरी पार्ट का ज्यादा महत्वपूर्ण है, चूंकि केसेस वहीं लगते हैं एविक्शन के, तो वहां से सवाल पूछेंगे। एमपी Accommodation Act का बहुत पार्ट आरसीए के काम का है, मतलब एग्जीक्यूटिव बॉडी के काम का है, मतलब आप डेप्यूटी कलेक्टर बनते तो आपसे शायद पूछना पसंद करते हैं, पर चूंकि आप जुडिशरी में है तो यहां से बहुत ज्यादा सवाल आपसे नहीं आएंगे। और लास्ट 45 जो सेक्शन है, जुरिस्डिक्शन है जो एक्सक्लूसिव, उसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके बारे में जो बाकी सेक्शन थे उनके ऊपर चर्चा मैं आपसे कर चुका हूं, सारे सवाल मैं आपसे पूछ चुका हूं। 12 और 13 के ऊपर बहुत शानदार फोकस रखिएगा, कंपोजिट टेनेंसी जैसे कंसेप्ट के ऊपर रखिएगा। बाकी बहुत ज्यादा तैयारी, बहुत ज्यादा फोकस आपको इन सब्जेक्ट्स के ऊपर करने की जरूरत नहीं है। हम चूंकि शुरू से ले रहा हूं तो माइनर से होते हुए मैं मेजर पे आऊंगा। मेजर पे सीआरपीसी सीपीसी पे काफी सेशंस हम लेंगे, और इसीलिए लेंगे कि आपका जो कॉन्फिडेंस है, आपका जो रिवीजन है मेरे माध्यम से वो हो जाए, है ना। मैं फिर कह रहा हूं, अपनी हिम्मत को बनाए रखिएगा, है ना, अपनी कोशिशों को बनाए रखिएगा, सफलता अवश्य मिलेगी। एमपी Accommodation में फिलहाल मेरे पास कोई सवाल नहीं है जो मैं आपसे पूछूं, तो मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूं कि आपको इसमें कितना पढ़ना है और आपका फोकस किन सेक्शंस के ऊपर होना चाहिए। धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार।